मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए, सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है, ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको, पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुशी कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्रह में, इसी महिने में हम तीन कुरुशी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियों, मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परव का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे आईए, एक नई शुरुवात करते हैं, नए शिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों, आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्चक्ताओं को ध्यान में रखकर, क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्वों पर भविश्व को धान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे, किसान होंगे, क्रिशी वैज्ञानिक होंगे, क्रिशी अर्थसात्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही शिवावर मोहे इहे सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर दिजिये कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद